हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे। बच्चों, जब भी हम कोई भर्ती देखने जाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज और सबसे पहली चीज उस भर्ती के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होती है कि उसका फॉर्म। अगर वो एक बार गलत हो गया तो फिर चाहे आप कितनी भी मेहनत कर लें, फाइनली सिलेक्शन के लायक नंबर हैं या आप रैंकर बनने वाले हैं, आपके दिमाग में एक टेंशन हमेशा रहेगी कि मैं पता नहीं फाइनली सेलेक्ट हो पाऊंगा या नहीं, क्योंकि मैंने फॉर्म भरते टाइम इतनी सी गलती कर दी थी। और आप फिर ये अपनी गलती नहीं बताते, मेरे इंटरनेट वाले ने, साइबर कैफे वाले ने गलती कर दी थी। तो कोई नहीं जानता, आरआरबी नहीं जानता कि आपके साइबर कैफे ने कोई गलती करी है, वो तो ये मानेगा कि आप ही ने गलती की है, आपने क्यों नहीं ध्यान दिया? अगर साइबर कैफे वाला भर रहा था, हमने तो नहीं बोला था कि आप साइबर कैफे वाले से फॉर्म भरवाइए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये बहुत माइनर सी चीज होती है बच्चों की फॉर्म भरते टाइम, क्योंकि जब हम फॉर्म भर रहे होते हैं नहीं पता होता कि यार हम फाइनल सेलेक्ट हो जाएंगे, जस्ट हम थोड़ी लापरवाही सी कर देते हैं वहां पर, और ये भुगतना पड़ता है जब आप ज्वाइनिंग के टाइम पहुंच जाते हो, फिजिकल के टाइम पहुंच जाते हो, फिर आपको इतना एहसास होता है कि ये मैंने क्या कर दिया। तो बच्चों एक एक बात बताऊंगा, और बहुत सारे नए बच्चे होंगे क्योंकि टेंथ पास क्वालिफिकेशन है, बहुत छोटे बच्चे भी होंगे जो इस फॉर्म को भरना चाह रहे होंगे पहली बार। ऐसे कितने बच्चे हैं, एक बार ऐसे थम्स अप करके बताओ कि जो पहली बार किसी भर्ती को देखने जा रहे हैं, वो ऐसे थम्स अप करें कि अब से पहले कोई भर्ती नहीं देखी, पहली बार कोई भर्ती देखने हम लोग जा रहे हैं। अगर ऐसे बच्चे हैं तो उनको ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये वीडियो देखना, क्योंकि एक एक पॉइंट आप साइबर कैफे वाले से ज्यादा जानोगे अगर आप इस वीडियो को देख लोगे तो। एक एक बात बताऊंगा कि कैसे फॉर्म भरना है, फिर कोई गलती के चांस नहीं है। देखिए बच्चे, आप बहुत सारे बच्चे हैं, मैं देख पा रहा हूं कि यार सबका ही थम्स अप हो रहा है ये तो। अब मैं आपसे चलिए रिक्वेस्ट करता हूं, छोड़िए हम सब बातों को कि अब आप बिल्कुल नए नहीं रहेंगे, क्योंकि फॉर्म में गलती केवल नए बच्चे से नहीं होती, पुराने से भी होती है। तो बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप ये फॉर्म डालने जा रहे हैं तो आप या तो सरकारी रिजल्ट से वहां भी लिंक आया हुआ है इसका, या आप रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएं तो, तो भी आप इस फॉर्म को डायरेक्टली अप्लाई कर पाएंगे। और जैसे ही आप उस लिंक पर जाते हैं तो एक ऐसा फीचर सा आएगा जिसमें लिखा होगा candidates who have already created an account, यानी अगर आपने रेलवे का पहले कोई फॉर्म भर रखा है तो आप बताइए, तो पहले भर रखा है तो फिर आपको कोई अकाउंट क्रिएट, नया क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, आपकी वही डिटेल इनके पास सेव है, बस उससे आगे जो चीजें और हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, क्योंकि वो बढ़ती घटती रहती है, तो उसको ये अपडेट करवा देगा, फोटो साइन करवा देगा और फीस ले लेगा। तो उसमें बहुत ज्यादा कुछ करना नहीं है। लेकिन अगर आप पहली बार कोई अकाउंट क्रिएट करने जा रहे हैं, ओके करिए पहले तो इसको। जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये क्रिएट एन अकाउंट, ये एक फेस खुल जाएगा आपका। और अगर आप कह रहे हैं ऑलरेडी हैव एन अकाउंट और गलती से ये खोल लिया आपने ऑलरेडी हैव एन अकाउंट, तो लॉग इन हेयर। फिर आपको अपने आईडी पासवर्ड याद होने चाहिए पुराने, उनसे आप लॉगिन कर जाओगे और आपकी डिटेल्स ऑलरेडी खुली हुई आ जाएंगी, नेम वेम सब भरे हुए आ जाएंगे। तो अब अब मैं उन बच्चों को बता रहा हूं, क्योंकि ये तो पारंगत बच्चे हैं, अगर इन्होंने पहले फॉर्म भर रखा है, मैं नए के हिसाब से बता रहा हूं। क्रिएट एन अकाउंट, उनको कहां से भरना है उसकी बात आगे आ जाएगी। अब देखिए बच्चों कि यहां पहला कॉलम है, ये आएगा कि आपकी नेशनलिटी क्या है, तो भैया आप इंडिया भर दोगे इसमें। फिर पर्सनल इंफॉर्मेशन आ जाती है, फुल नेम आ जाएगा, have you change your name, कभी आपने अपना नाम चेंज किया है? तो मेरे ख्याल से कोई बच्चा, बहुत ही कम बच्चे होते होंगे जिन्होंने चेंज किया हो। अगर यहां यस कर दोगे तो पहले पूछेगा पहले क्या नाम था, अब का तो आपने भर दिया, पहले का पूछ लेगा जैसे यस भरोगे, लेकिन नो भरोगे तो कुछ नहीं पूछेगा, कहेगा मेरा तो यही नाम पहले था, यही अब है बच्चों। लेकिन अकाउंट क्रिएट करवाते टाइम एक चीज लगाता है ये कि फुल नेम भी भरिए, फिर कहता है रीटाइप फुल नेम, यानी दोबारा भरिए। इसका कारण क्या है, क्योंकि ये जो अकाउंट बना रहे हैं ना, इसमें अगर एक बार करेक्शन हो गया, इसमें अगर आपने गलत डिटेल सबमिट कर दी तो रेलवे का करेक्शन खुलेगा पंद्रह पंद्रह मई को, पंद्रह मई को, और 24 मई तक आप फॉर्म में करेक्शन कर सकते हो। लेकिन जो अकाउंट बना हुआ है, ये जो अकाउंट में डिटेल भर रहे हो, इसमें कोई करेक्शन नहीं होगा। क्या इस डेट में भी नहीं होगा? करेक्शन डेट है ये, बाकी चीजों में हो जाएगा, लेकिन जो अकाउंट बनाने में अगर आप डाल रहे हो ना चीजें, इनमें करेक्शन नहीं कर पाओगे। रेलवे ने साफ लिख दिया है, ये एक बार गलत हो गई तो गलत है। इसके बाद जो चीजें आएंगी लॉगिन करने के बाद, उनमें आप करेक्शन कर सकते हो इस डेट के बीच। बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई है मैंने, तो इसलिए अकाउंट को बहुत सावधानी से भरना। वो भी खुद कह रहा है कि मैं सावधानी से भरवा रहा हूं। एक बार यहां नाम भरो, एक बार रीटाइप कर दो। अगर यहां कुछ गलती से कर दिया ना अपने नाम में, तो वो कहेगा ये मैच ही नहीं हो रहा, ये राइट राइट तभी बने आएंगे जब दोनों मैच कर रहा होगा। तो आप समझ लीजिए बिल्कुल सही भर रहे हो। डेट ऑफ बर्थ, फिर यहां कह रहा है रीटाइप डेट ऑफ बर्थ, यानी दो बार का रही है ताकि गलती होगी पता लग जाएगी आपको, वरना उसे क्या पड़ी है।
तो भैया सेलेक्ट जेंडर मेल, इधर भी select gender male, father's name, father's name, copy copy paste मत करना, अलग से भरना ताकि गलती होगी तो पता लग जाएगी। मदर्स नेम, मदर्स नेम, क्योंकि उधर भी गलती होगी, इधर सही भर दिया आपने तो मैच ही नहीं करेगा, मैच नहीं करेगा, वो कहेगा भैया आपने कुछ गलत कर रहे हो, देख लो एक बार, ठीक है। तो बहुत बढ़िया उन्होंने सिस्टम बनाया हुआ है। और जैसे ही आप भरते हैं आधार वेरिफिकेशन पे एक कॉलम पे पहुंचते हो कि भैया फादर्स नेम के बाद मदर्स नेम के बाद आधार वेरिफिकेशन आ जाता है, अपना आधार कार्ड नंबर डालते हो, जैसे ही डालते हो ये सब चीजें आ जाती हैं, फुल नेम ये, डेट ऑफ बर्थ ये, ये आधार के आधार, आधार के आ, मतलब जो आधार पर है उसकी डेट ऑफ बर्थ शो करेगा, जो आधार पे नाम है वो यहाँ नाम शो करेगा। जेंडर सेलेक्ट आप कर लीजिए, आधार पे ये है ही, यहाँ आप कर दीजिए मेल, I confirm ये टिक मारिए, वेरीफाई कर दीजिए, आपका आधार वेरीफाई हो चुका है, ऐसे आ जाएगा ग्रीन। जैसे आधार वेरीफाई हो जाएगा, अगर आप आधार नहीं देना चाहते हैं तो हम कह देते हैं कि भैया दूसरी आईडी, तो I don't have आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए, फिर दूसरी आईडी मांग लेगा कुछ। यहाँ पे ऑप्शन भी है कि आधार वेरिफिकेशन को अगर आप नहीं भरते हैं तो वहां पर दूसरी आईडी का ऑप्शन आ जाएगा। चलो अगर मैं बोलूं कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स, तो ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर, इन दोनों चीजों को बिल्कुल सही डालना बच्चों, क्योंकि इन पर ही रेलवे की आगे इंफॉर्मेशन आएगी, आती रहेगी अपडेट। पैसे भी अगर आपके अकाउंट में 500 की फीस जमा कर रहे हैं, 400 आएंगे, तो यहां इंफॉर्मेशन जरूर आएगी, ठीक है। तो ये जरूर भर देना। और आपका फॉर्म कैंसिल हो गया, कुछ हो गया, तो इस मोबाइल नंबर पे मैसेज आता है, ईमेल भी आता है अगर फॉर्म में कुछ दिक्कत हो जाती है तो, ठीक है। और अगर आपके फॉर्म में कुछ मॉडिफिकेशन की जरूरत है तो वो हो सकता है कई बार इन्फॉर्म भी करते हैं, भैया सही कर लो अपने फॉर्म को, वरना हम गड़बड़ कर देंगे। तो ये जो चीजें हैं ना, ये रेलवे ने बहुत अच्छी कर रखी हैं। तो इसलिए वो कहता है कि ईमेल गलत है, सही है, इसलिए हम आपका ओटीपी मांग रहे हैं। तो कभी बच्चा बोल दे गलत ईमेल डल गया, तो आपसे ओटीपी मांगेगा, ओटीपी ईमेल पे जाएगा, वो यहाँ आप डाल दोगे ये रहे। और जैसे ही मोबाइल पे तो यहाँ जनरेट ओटीपी कर दोगे, यहाँ आ जाएगा। दोबारा अगर आपको ओटीपी चाहिए रीजनरेट कर दीजिए। चलो बहुत अच्छी सुविधा कर रखी है। आगे यहाँ पासवर्ड, पासवर्ड अपना डाल दीजिए, ठीक है। पासवर्ड दोनों में पासवर्ड कुछ भी रख सकते हो, आपकी मर्जी है। और ये बच्चे यहाँ पर ये डिटेल डाल दीजिए जो यहाँ लिखा रहता है। और जस्ट हम प्रीव्यू क्रिएट एन अकाउंट, कई बार जो है ना ये बोल रहा है कि जो पासवर्ड है ऐसा बनाना, ऐसे नहीं कर सकते, 1 2 3 4 5 6 7 लिख दिया। ये कह रहा है आपके पासवर्ड में एक कैपिटल लेटर हो, आपके पासवर्ड में स्मॉल लेटर भी हो, ठीक है, आपके स्पेशल करेक्टर भी हो, स्पेशल करेक्टर जैसे डॉलर, ऐसी चीजें, डॉलर वॉलर बने रहते हैं, या परसेंटेज का साइन, ऐसा कुछ स्पेशल करेक्टर, या डैश, ऐसा स्पेशल करेक्टर में आते हैं। और एक जो है नंबर भी होना चाहिए। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, जैसे कोई इसको पासवर्ड बनाए, इसी को मत बनाने लग जाना, मैं एक एग्जांपल देता हूं, डिजिटल डॉलर वन, ये पासवर्ड ही एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि देखो कैपिटल लेटर भी है, स्मॉल लेटर भी है। एक क्या है, चार चीजें माँगता है, एक स्पेशल करेक्टर हो गया, एक नंबर भी हो गया, तो ऐसा पासवर्ड चलेगा यहाँ। बाकी को तो ये कहेगा रिजेक्ट रिजेक्ट रिजेक्ट, ऐसा मांगेगा, फिर कहेगा कंफर्म पासवर्ड, फिर ये सब कुछ ओके करता चला जाएगा। देखो कितनी चीजें ज्ञान की सिखा रहा हूं आपको। आगे बच्चों ये सब चीजें, अब बच्चों ये सिर्फ आरडब्ल्यूए कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसको बच्चों की चिंता है कि बच्चे इस चीज से परेशान हो रहे होंगे, उनकी ये गलती ना हो जाए बस कैसे भी करके, इसलिए मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूं बहुत तसल्ली से, ठीक है। अब ये पर्सनल डिटेल आपको यहां शो करेगा, I have, एक बार चेक करिए, अगर आपने रीचेक्ड कर लिया, I have rechecked पे निशान ला रही है और यहां पर क्रिएट एन अकाउंट हो जाएगा, खत्म, अकाउंट का काम खत्म। अब आप इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते, अकाउंट खत्म। पासवर्ड याद रख लेना क्या है, ईमेल आईडी याद रख लेना, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। अब जैसे ही, अब यहां पर आप जैसे ही अकाउंट क्रिएट कर देते हो तो आप इस पेज पे पहुंच जाओगे कि साइन इन टू your account. अब आप पुराने वालों के बराबर हो गए, जो कह रहे थे ना have you account log in here, वो यहां पे आएंगे डायरेक्ट। जो पुराना जिन्होंने फॉर्म भर रखा है रेलवे का एएलपी टेक्नीशियन वगैरह में, वो सीधा यहां आएंगे। तो वो हो सकता है अपना ईमेल आईडी पासवर्ड भूल गए हो, आपको याद ही अभी, तो भैया अपनी ईमेल आईडी यहां भर दो या मोबाइल नंबर भी भर सकते हो जो अभी वहां डाला था, और पासवर्ड डालो जो अभी मैंने डिजिटल डॉलर वन टाइप कुछ बनाया हो, और यहां पर इसमें एक नंबर लिखा रहता है वो यहां डाल दो, लॉगिन कर दो। अब आपका अकाउंट ओपन हो चुका है। ये आ गया online form. Online form, online form जैसे ही आप फिल करोगे दिखेगी ये information, the data fetched from your previous saved data. कह रहा है ये डेटा जो है ऑलरेडी भरा हुआ मिलेगा, ये जो आपने अकाउंट में भरा था वो सारा यहां भरा हुआ आ गया है, इसलिए अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब देखो ये सारे ग्रीन होते चले जाएंगे। ये पांच स्टेप्स हैं इसके, ये बता रहा है भैया पहला स्टेप्स। अब आपको देख लीजिएगा क्या एक्स्ट्रा, क्योंकि ये सब तो देखिए जेंडर, ईमेल, मोबाइल यहां तक सब भर दिया था। अब मैरिटल स्टेटस यहां से भरना होगा, ये सब भरा हुआ आएगा, इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते, चेंज भी नहीं कर सकते, ये थोड़ा ब्लैकिश टाइप होगा, ये व्हाइट सा जो है ये भरना पड़ेगा। मैरिटल स्टेटस मैरिड अनमैरिड आप भर देना, रिलीजन हिंदू मुस्लिम जो भी है भर देना, मदर टंग आपकी हिंदी इंग्लिश या अपनी लैंग्वेज है तो वो भर दीजिए, चॉइस ऑफ द लैंग्वेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां पर इंग्लिश तो सबके पेपर में है, इंग्लिश में तो आएगा ही आएगा सबका पेपर। यहां अपनी एक लैंग्वेज चुन सकते हो। अगर आपको पेपर हिंदी में भी चाहिए, इंग्लिश रहेगी, हिंदी में चाहिए तो हिंदी रख दीजिए, आपको बंगाली में चाहिए तो यहां बंगाली पे क्लिक कर दीजिए, आपको गुजराती में चाहिए गुजरात, मतलब जो तेरह प्लस दो पंद्रह लैंग्वेज है उनमें से कोई सी इंग्लिश सबके लिए आएगी।
क्लियर? बहुत बढ़िया। अब परमानेंट जो आपका मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन है, कोई ऐसा चिन्ह, मोल है, तिल को मोल बोलते हैं, मोल आप मान लीजिए राइट चिन्ह, तो मान लो ठोड़ी पे यहाँ पे मोल है तो आप कह दो ये मेरे राइट साइड है, mole of right, mole on right chin, ऐसे कह दीजिए। ऐसा कोई भी आपकी कोई ऐसी पहचान हो वो लिख दीजिए। Permanent visible mark of identification to, यानी ये दो चीजें बतानी है आपको अपनी विजिबिलिटी के लिए, अपनी आइडेंटिफिकेशन के लिए, कि कोई आपको देखे और पहचान ले कि हाँ इसने ये लिखी थी और ये वही आदमी है। चलो बहुत बढ़िया। आगे अगर हम देखें कि कम्युनिटी, यहां पर आपको अपनी कैटेगरी चुननी है कि आप किस कैटेगरी से हैं, U R, S C, S T, O B C, W S, इनमें ही आपको फॉर्म भरना होगा। अगर यू आर है तो फिर यू आर भर दीजिए, S C, S T, O B C जो भी है आप भर दीजिए। फिर यहां पर आपका स्टेट वगैरह, डिस्ट्रिक्ट वगैरह ये सब कुछ आ जाएगा। और अगर आपका ये है मान लीजिए प्रेजेंट एड्रेस, ये कुछ भी हो सकता है, जहां भी आप रह रहे हैं वहां का भर दीजिए। ये प्रेजेंट एड्रेस हो गया। अगर ये सेम है तो यहां टिक मार दिए, ये वाला यहां ही भर जाएगा। सेम परमानेंट और प्रेजेंट अगर सेम है तो ये टिक मारिए, दोनों जगह अपने आप भर जाएगा। लेकिन अगर अलग अलग है तो ये भी दोबारा भरना पड़ेगा, फिर यहां टिक मत लगाइएगा और जस्ट यहां सेव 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 कर दिया, नेक्स्ट पे बढ़ जाइए, नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। I understand and I agree, ठीक है भाई, ये अब आपका डेटा सेव हो चुका है। बिजली भग जाए, कंप्यूटर बंद हो जाए तो अब वो आपका डेटा वहीं से खुल जाएगा जो आपने भरा है। ठीक है भाई, अगर आप ओबीसी भर देते हैं तो ओबीसी भरने पे जनरल भरते तो ये कॉलम नहीं खुलेंगे, ओबीसी एससी एसटी डब्ल्यूएस भरेंगे तो ये कॉलम भी खुलेंगे। Do you come under OBC non creamy layer, ये केवल ओबीसी में मिलता कॉलम, एससी एसटी में नहीं मिलेगा। तो आप कहोगे हाँ, अगर आप ओबीसी का फायदा लेना चाहते हैं तो इसको यस भरना। ठीक है, डेट ऑफ इश्यू, आपका ओबीसी सर्टिफिकेट की क्या डेट है इश्यू होने की, वो आपकी डेट लिखी रहती है। उस सर्टिफिकेट का नंबर क्या है ओबीसी के का, वो यहां भर दीजिएगा। ठीक है, और बाकी बाकी बच्चों इश्यूइंग अथॉरिटी, इश्यूइंग अथॉरिटी इस तरह की आएगी, तो आप अपना देख लीजिएगा ओबीसी सर्टिफिकेट पे एसडीएम के साइन हो रहे हैं, किसके हो रहे हैं, वो यहां से चुन लीजिएगा। ठीक है, एडिशनल मजिस्ट्रेट के हो रहे हैं, वो सब नाम आ रहे हैं यहाँ, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर के हो रहे हैं, तो वो देख लीजिए आपकी जाति प्रमाण पत्र पे आपको दिख जाएगा। ठीक है भाई, तो ये सब कुछ हो गया, आपके डिस्ट्रिक्ट विस्ट्रिक्ट सब आ ही गए हैं। ये देखिए आपका एक बिल हो गया, एक चीज पर्सनली क्लोज्ड हो गई। अब आपकी आती है अदर डिटेल्स कि आप सर्विस में एक्स सर्विसमैन है, यस है तो यस करिए, नहीं है तो नहीं करिए। अगर यस करोगे तो आपकी वो भी पूछेगा कि भैया आपने कब ज्वाइन नौकरी छोड़ी वो रही, वो डेट वेट आ जाएंगी। अगर नो कर देते हो कुछ नहीं आएगा। Person with benchmark disability, अगर आप डिसेबल हैं तो यस करिए, फिर आपकी और डिटेल मांगेगा। डिसेबल मतलब विकलांग हैं, और नहीं तो नो करिए, आगे बढ़िए। और ईबीसी डिटेल, यानी अगर आप इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास में हैं तो आपकी फीस कम लगेगी, तो आप यहां पर नो कर देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, यस कर देते हैं तो उसमें भी कुछ डिटेल मांगेगा। आगे हाँ जी, अब आ गया, देखो ये तो वही कॉलम है जो वहां नीचे था। अब उसके नीचे ही क्या दे रखा है, details of the serving railway applicant. देखिए मैंने नेक्स्ट पेज कर लिया, लेकिन आपको ये लाइन से है नीचे तक फॉर्म एक साथ। Details of the serving railway applicant, अगर आप पहले से रेलवे के एम्प्लॉय हैं तो यस करिए, नहीं तो नो करिए। Current employment details excluding railway employees, अगर आप रेलवे के एम्प्लॉय नहीं है लेकिन कहीं और एम्प्लॉय है, सरकारी नौकरी, प्राइवेट की कोई जिक्र नहीं, सरकारी करते हैं तो आप यहां पर यस करिए, वरना तो not applicable कर दीजिए अगर आप सरकारी कहीं नौकर नहीं है तो। Details of the course completed act apprentice, अगर आपने अप्रेंटिस का कोर्स वगैरह कर रखा तो यस करिए, वरना नो करिए, तो नो कर देंगे। चलो जी, और ये आपके अकाउंट डिटेल्स मांगेगा जिनमें आपको पैसा वापस करना है उसको, कंफर्म सेव। यहां पर अगर आप अपने फीस कटवा भी लो, किससे, साइबर कैफे के अकाउंट से, लेकिन यहां अपने ही अकाउंट की डिटेल भरवाना। वो कह रहे हैं फीस हम वापस इस अकाउंट में करेंगे। बहुत बढ़िया, अच्छे से बात समझ में आ रही होगी। तो भाई अगर यहाँ पे एससी सर्टिफिकेट है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ओबीसी है मैंने वो भी बता दिया, सेम चीजें दोनों जगह आएंगी। अब अगर मैं देखूं तो ये दो, दूसरा डिटेल भी हमारा क्लियर हो गया। अब है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल के कॉलम पे आता हूं, ये अपने आप बढ़ता जाएगा, इसमें तुम्हें कुछ नहीं करना, ये अपने आप ब्लू होता जाएगा, जैसे ही ना भरोगे ये ब्लू हो जाएगा, फिर अगले पे पहुंच जाएगा ये। तो भाई मैट्रिकुलेशन क्वालिफिकेशन ये अपने आप भरा हुआ आएगा, मैट्रिकुलेशन तो कम से कम चाहिए। और स्टेट सेलेक्ट कर देंगे आप कि भैया कहां से किया है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, बोर्ड कौन सा था आपका, यूपी बोर्ड है, कोई सा और स्टेट का बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, वो यहां भर दीजिए। और आपकी पासिंग की डेट क्या है और रोल नंबर क्या था। अब ये यहां पर अगर केवल टेंथ की डिटेल भरना चाहते हो तो भी उन्हें कोई दिक्कत नहीं, नेक्स्ट कर दो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं ट्वेल्थ हूं, मैं तो ग्रेजुएट हूं, मैं तो दिखाऊंगा रेलवे को, तो भैया यहां ऐड कर दीजिए। फिर यहां इंटरमीडिएट की पूछ लेगा, फिर ऐड कर दोगे ग्रेजुएशन की पूछ लेगा। तो इस तरीके से मैंने कांस्टेबल का फॉर्म खोल रखा है और शायद एसआई के में ये सारी चीजें पूछी भी जाएंगी इसी तरीके से, वहां तो ग्रेजुएशन तक भरना है, अब उसके बिना तो वो बढ़ेगा ही नहीं। तो भैया ये हो गया आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अब ये भी ब्लू हो गया। अब अपलोड प्रोफाइल डॉक्यूमेंट, इस पे लिखा हुआ है, ये डॉक्यूमेंट्स दो हैं, एक तो आपका फोटो, एक है आपका सिग्नेचर। दो चीज अपलोड करनी है। फोटो, फोटो आप एक चीज ध्यान रखना, व्हाइट बैकग्राउंड फोटो ही चलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपका किसी और बैकग्राउंड में फोटो है तो ये लिखा आ जाएगा भैया फोटो व्हाइट बैकग्राउंड में चाहिए, नहीं चलेगा ये। तो फोटो व्हाइट बैकग्राउंड में लगाएं और यहां लगाएं कलरफुल फोटो हो और ये आपका सिग्नेचर हो। सिग्नेचर आप लाल पीले कागज पे ना करें, पीछे व्हाइट पेपर हो, कोई लाइनिंग का पेपर ना हो, ब्लू और ब्लैक बॉल पॉइंट पेन से करें, ठीक है, क्लियर। इतनी सी बात है बस। ये फोटो बताएं कि ये सब गलत है। अब बताओ क्यों गलत है, कोई बताएगा ये क्यों गलत है? क्योंकि मुंह पे बाल आ रहे हैं। ये क्यों गलत है? क्योंकि पीछे बैकग्राउंड व्हाइट नहीं है। ये देखो उल्टी टोपी लगा ली, चश्मे लगा लिए, ये कार्टून टाइप फोटो बना लिया, ये फूल दे दिया, ये सब कहीं ना कहीं गलत है, बैकग्राउंड की वजह से गलत है, टेढ़ा तकरा इसलिए गलत है, इसमें बहुत सारे लोग आ रहे हैं, आंख मिच गई, तो ऐसे सब में गलती उन्होंने दिखाई है, ठीक है। ऐसे फोटो नहीं चलेंगे, फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। फोटो की वजह से बहुत फॉर्म रिजेक्ट होते हैं बच्चों, ठीक है, क्लियर। तो भाई एक एक बात बता रहा हूं, अगर फिर भी भगवान ना करे आपके फॉर्म में गलती हो जाए तो 15 मई से और 24 मई के बीच फिर करेक्शन विंडो, इन सब में करेक्शन हो सकता है जो भी मैंने यहां से भरे हैं लॉगिन के बाद, सब में 15 मई से 24 मई तक। लेकिन अकाउंट क्रिएशन में जो डिटेल भरी थी उनमें किसी में करेक्शन नहीं होगा, तो वो ध्यान से भरना, ये भी ध्यान से भरना, क्यों टेंशन लेने की हम 15 मई का वेट करें, ठीक है, पैसे भी लगेंगे फिर करेक्शन करने में, फिर वो पांचवें पॉइंट पर पहुंच जाएगा और अब फॉर्म पूरा होने वाला है। I agree ये करके और प्लेस लिख दो यहाँ पर जहां से आप भर रहे हो अपने शहर का नाम, और ये कुलदीप जो भी साइन थे किसी के तो वो डाल दीजिए, व्हाइट बैकग्राउंड में होने चाहिए, गलत हो रहे हैं, पीला सा आ रहा है, तो भाई ये जो है ब्लू और ball black ball point pen से है, ठीक है। और फिर आगे बढ़ जाइए इस ब्लू चिन्ह को लगा के, वो कहेगा सबमिट करना चाहते हो, तो जी सबमिट करना चाहता हूं, कर दो इसको बिल्कुल। फाइनली वो चीज सबमिट हो जाएगी, सेव हो जाएगी जो भी। अब फिर ये आगे बढ़ जाएगा, अब फीस दे दो, अब पैसे दे दो। तो भैया हमने पैसे, क्योंकि हम एक फेक फॉर्म भर के देख रहे थे तो हमने पूरा फॉर्म इसलिए नहीं भरा कि पैसे लगेंगे, तो इसलिए फॉर्म नहीं भरा। तो भाई यहां पर अब आप पैसे तो आपको पता ही है कैसे कैसे देने होते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये पूरा एक एक चीज मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया आपको। मेरे ख्याल से अब किसी भी बच्चे को फॉर्म भरने में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब जरूरी डॉक्यूमेंट्स क्या हैं कि भैया जो आपको बाद में चाहिएंगे, टेंथ की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ये बहुत जरूरी है। अगर आपने ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वहां डाल दिया तो आपसे वो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे। या तो अगर आप उनको नहीं देना चाहते ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन को, तो वहीं डिटेल मत भरना, जो मैंने बताया ना ऐड कर दिया तो ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन आ जाएंगे। तो अगर आप चाहते हो कि मैं तो सिर्फ टेंथ से ही भरना चाहता हूं तो टेंथ के ही मांगेगा फिर वो आपसे, ठीक है, क्योंकि ये भर्ती ही टेंथ से है। आगे अगर बच्चों, हाँ अगर एसआई का भर रहे हो तो भैया ऑब्वियसली फिर आपको टेंथ का भी चाहिए, ट्वेल्थ का भी मार्कशीट सर्टिफिकेट और ग्रेजुएशन।
ग्रेजुएशन की भी डिग्री चाहिए, डिग्री या फाइनल ईयर की मार्कशीट और कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल का। बच्चों ये ध्यान देने वाली बात है कि कास्ट सर्टिफिकेट किस किसमें चाहिएगा। यूआर को तो कोई कास्ट सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, अनरिजर्व कैटेगरी को तो। अगर आप ओबीसी से हैं, एससी से हैं, एसटी से हैं और ईडब्ल्यूएस से हैं, ये चारों सर्टिफिकेट आपको सेंट्रल के चाहिए। ईडब्ल्यूएस कई जगह कहते हैं बच्चे नहीं बनता है सेंट्रल को, तो भाई जैसा बन रहा हो लगा दीजिए। तो कुल मिलाकर के अभी कोई स्कैनिंग वगैरह नहीं करनी, ये नहीं बताया कितना पुराना चल जाएगा, तीन साल, चार साल, पांच साल, नहीं, ऐसी कोई कंडीशन नहीं लगाई है। इसका मतलब ये सारे चल जाएंगे। अब ईडब्ल्यूएस का, अब ईडब्ल्यूएस का तो हर बार यही होता है कि सर इस फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए। अच्छी बात होगी कि अगर आप एक अप्रैल, ये अपनी सेफ्टी के लिए रख लीजिए, दो हज़ार चौबीस से बाद का, के बाद का बनवा लेना, फॉर्म भरने तक की डेट का, ठीक है। इसके बाद और फॉर्म भरने, ये केवल ईडब्ल्यूएस में। ओबीसी एससी एसटी पुराने भी है तो दौड़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ईडब्ल्यूएस कई बार दिक्कत कर सकता है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट कुछ नहीं मांगा है यहां। तो ये सर्टिफिकेट जो बहुत जरूरी है, जिनके बिना कुछ नहीं हो सकता, उनको मैंने यहां बता दिया है। तो बच्चों अब अगर मैं बात करूं कि भाई अब आरडब्ल्यूए आपको पढ़ाने के लिए क्या कर, अब सोचो जब मैं फॉर्म के लिए इतना चिंतित हूं आपके लिए, तो आपके सिलेक्शन के लिए कितना चिंतित हो सकता हूं। तो मैं इसके लिए आपको एक बेस्ट टीम के साथ, और ये सारी टीम आपको मिलने वाली है रेल रक्षक बैच में। मेरा भरोसा रखना, अगर मैं कोई टीम आपको दे रहा हूं तो वो बहुत शानदार टीम दे रहा हूंगा आपके रेल के एग्जाम के हिसाब से। तो आप मेरा इस पे तो इतना भरोसा रख ही सकते हो। अगर आपकी कोई शिकायत है तो आपके डाउट ग्रुप से आपसे हमेशा जुड़ा रहूंगा। अगर कोई टीचर की चेंज करने की भी जरूरत पड़ती है तो आपका भाई अपने वादे पे हमेशा खरा उतरा है। नहीं भी बोला तब भी चेंज कर देता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि मैं टीचर दे रहा हूं उसकी जरूरत पड़ेगी ही नहीं, उस नौबत तक नहीं आएगी। ठीक है, मुझे लगा कि ये टीम बहुत बेस्ट कर सकती है आप लोगों के लिए और वो करके रहेगी। ठीक है, चलिए तो बच्चों ये जो रेल रक्षक बैच है, ये बैच आपका आ रहा है बीस तारीख से, इसके रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे बीस अप्रैल से। क्लासेस जो स्टार्ट होंगी वो अट्ठाईस अप्रैल से रेगुलर क्लास चलेंगी। अट्ठाईस अप्रैल से क्लास बिना एक दिन भी स्किप किए हुए। अब बात है कि सर एग्जाम कब होगा, कहीं एग्जाम तक सिलेबस पूरा ना हो पाए, हंड्रेड परसेंट होगा, एक एक चीज होगी, वीडियो लाइव भी मिलेंगी और बाद में देखना चाहो तो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हो। और भाई ये जो एग्जाम है ना, ये आपका कैसे भी नहीं लग रहा कि सितंबर से पहले हो जाएगा, तो सितंबर या उसके बाद ही होगा।
हालांकि रेलवे का ये वादा है कि हम जिस साल भर्ती निकाल रहे हैं उसी साल हम आपको ज्वाइनिंग देंगे, पर ऐसा संभव नहीं है क्योंकि आपकी ग्रुप डी की तो भर्ती ही अक्टूबर में आएगी, सितंबर में, अक्टूबर नवंबर में, तो उस साल तो ज्वाइनिंग देने का मतलब ही नहीं क्योंकि दो ही महीने बचे हैं। ठीक है, तो ऐसा तो हो नहीं पाएगा। इसलिए ये बच्चे ये चीजें आप अपने दिमाग में नोट कर लें। हाँ, हर एक चीज बच्चों, अगर मैं आपको आकाश सर को मैथ्स में दे रहा हूं या दीपक सर या राहुल सर, ये सब हमारे टीम मेंबर हैं। दीपक सर, राहुल सर को भी आपने ही बनाया है, आकाश सर दे रहा हूं तो इतनी सी भी शिकायत नहीं आएगी, ये मेरा वादा है। आप खुद कह दोगे सर बेस्ट टीचर है रेलवे के लिए। ठीक है, चलिए तो बच्चों और कुछ? हाँ, इस बार बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर जोन वाइज भरना है। देखिए जोन वाइज का कोई भी जिक्र फॉर्म में नहीं है, फॉर्म में जोन का कोई मतलब नहीं है। इस बार जो वैकेंसी है वो भी वैकेंसी जो है, हर बार क्या होता था जोन वाइज होती थी, इस बार वैकेंसी भी जोन वाइज नहीं आई है। It means ऐसा लगता है कि जो कट ऑफ है वो भी अब इकट्ठी लगेगी, जोन वाइज नहीं लगेगी जैसे दिल्ली पुलिस वगैरह की लगती है। कोई जोन का किसी भी तरह का जिक्र नहीं है। ठीक है, क्लियर बच्चों? तो अब मैं फॉर्म में आपने देखा कहीं भी जोन की बात है क्या? मैंने सारे कॉलम दिखाए हैं इसलिए, तो इसलिए अब टेंशन फ्री रहो। चलो ओके बच्चों, हाँ एनसीसी का कोई जिक्र नहीं है फॉर्म में, इसका मतलब मार्क्स वहां भी कुछ दिक्कत वाली बात है, यानी फॉर्म्स की वहां भी और एनसीसी का वहां भी कोई जिक्र नहीं है, तो मार्क्स भी शायद नहीं होंगे। ठीक है, नोटिफिकेशन में मुझे कहीं नजर नहीं आया। एनसीसी को प्रायोरिटी मिल सकती है अगर दो बच्चे सेम नंबर पे मेरिट में आना चाहते हैं, दो में से उस एक को ले लें जिसके पास एनसीसी है। मान लो कट ऑफ गई है 91 पे, तो 91 दो के लेना एक है, तो उस टाइम पे एनसीसी वाले को प्रायोरिटी दे दी जाए, इतना हो सकता है। चलो बच्चों नमस्कार, धन्यवाद।